हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम arithmetic Reasoning के लेटेस्ट एग्ज़ाम में पूछे हुए क्वेश्चंस करेंगे। यहाँ पे जो भी मैंने क्वेश्चंस लिए हैं ये आपका ssc cgl 2021 जो आपका 2022 में हुआ था उसमें पूछे हुए सारे क्वेश्चंस लिए हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, arithmetic Reasoning में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो आपके बिल्कुल क्वांट की तरह पूछे जाते हैं। क्वांट में जो अर्थमेटिक का सेक्शन होता है वही सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आप सभी इन क्वेश्चनों को आसानी से कर लोगे क्योंकि आप क्वांट में वो क्वेश्चंस करते ही हैं। जो मेजर क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, यानी कि ज़्यादातर किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो आपका एज है, रेशियो है और एवरेज है, परसेंटेज है। इससे ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपका टाइम एंड वर्क से भी आपका किसी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। आपका टाइम स्पीड डिस्टेंस से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो किसी शिफ्ट में उससे भी पूछा जा सकता है। तो आप सभी को क्या करना है, इन क्वेश्चनों को खुद से ज़रूर सॉल्व करना है। आपसे ये क्वेश्चन आसानी से हो जाएंगे, जिससे भी हो जाता है वो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन में स्किप कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में फास्ट जा सकता है और आपका स्पीड भी आप बढ़ा के देख सकते हैं। जिस भी मेथड से आपको आते हैं आप उनसे क्वेश्चंस करें। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप देखें। पहला क्वेश्चन है, वैदेही ने किसी परीक्षा में 92% अंक प्राप्त किए और काव्यांजलि ने उसी परीक्षा में 78% अंक प्राप्त किए। यदि वैदेही और काव्यांजलि द्वारा प्राप्त अंकों के बीच का अंतर 105 है तो वैदेही द्वारा परीक्षा में कितने अंक प्राप्त किए गए? ठीक है, तो आप सभी खुद से ज़रूर करें। यहाँ पे मैं आपको बेसिक से बता दूंगा, उसी का शॉर्टकट भी हो जाता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन में। यहाँ पे आप मान लो कि जो भी 92% अंक प्राप्त किए हैं, तो आप ये मान लो टोटल अंक जो हैं वो x हैं, ठीक है। आपने देखा कि यहाँ पे टोटल अंक x हैं, तो यहाँ पे वैदेही ने x का कितने परसेंट अंक प्राप्त किए, 92% अंक प्राप्त किए, और काव्यांजलि ने उसी परीक्षा में 78% अंक प्राप्त किए और उनका डिफरेंस जो है 105 है। तो आप कह सकते हैं x का 78% आपका कितना हो जाएगा, 105 है। तो यहाँ से आपको x की वैल्यू निकाल लेनी है, ठीक है। आप देखोगे 92 में से 78 जाएगा तो 14 आ जाएगा, तो आप कहेंगे x का 14%, और यहाँ से आप देखेंगे 105 हो जाएगा और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 105 अपॉन फोर्टीन इंटू हंड्रेड, ठीक है। ये आपका x क्या है, टोटल अंक है। तो यहाँ से आप देखोगे 7 से इसे काटोगे, सात दूनी चौदह, सात एकम सात और सात पंचे पैंतीस, ठीक है। ये 2 से 50 बार और यहाँ से पंद्रह पंचे पिछहत्तर, सात सौ पचास टोटल अंक हो जाएंगे। अब वैदेही ने निकालने, वैदेही द्वारा परीक्षा में कितने अंक प्राप्त किए वो निकालने, तो 750 का 92% आप निकाल लीजिए। 750 का 92% आप निकालेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 0 से 0, पाँच दूनी दस, पंद्रह पंचे पिछहत्तर और दो से ये आपका छियालीस बार, पंद्रह छक्का नब्बे, नौ पंद्रह चक्को साठ और नौ कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन, छः सौ नब्बे इसका राइट आंसर आ जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है। अब यही चीज़ क्या होती है, शॉर्टकट बन जाती है, ऐसे ही करेंगे आप। यहाँ पे हम क्या बोलते हैं, जैसे 92% इसने लिए हैं, 78% इसने लिए, तो इनका डिफरेंस 105 है।
तो हम देखेंगे 92 परसेंट माइनस सेवेंटी एट परसेंट का डिफरेंस जो है 105 है। तो यहाँ से आप देखेंगे 14 परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, 14 परसेंट की वैल्यू 105 है और आपको 92 परसेंट की वैल्यू निकाल ली है, ठीक है। तो सीधे आप देखेंगे 14 परसेंट की वैल्यू 105, तो 92 परसेंट की कितनी हो जाएगी, 105 अपॉन चौदह परसेंट इंटू नाइन्टी टू परसेंट। अब ये परसेंटेज भी नहीं लगता क्योंकि ये कैंसिल ही हो जाता है। तो यहाँ से आप देखेंगे इसे आप सॉल्व करेंगे, सात दूनी चौदह, सात एकम सात, सात पंचे पैंतीस, पंद्रह बार, और ये आपका छियालीस, और पंद्रह और छियालीस आपका सात सौ छः, छः सौ नब्बे आ जाता है। तो ठीक है, इसी तरीके से जो हमने इससे पहले किया उसी का शॉर्टकट बन जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन छः सौ नब्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका एक वर्गाकार पार्क की भुजा 12 मीटर है। यदि पार्क के चारों ओर 24 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार बगीचा लगाया जाता है तो बगीचे सहित पार्क का कुल क्षेत्रफल, तो यहाँ पे बोला गया है ये आपका 12 मीटर है और इसके बाद इसके बाहर से आपका 24 मीटर वाला जो है वर्गाकार बगीचा, तो बगीचे सहित पार्क का कुल क्षेत्रफल यानी कि आपको पूरा निकालना है, तो ये आपका स्क्वायर हो जाएगा 24 का स्क्वायर। तो 24 का स्क्वायर आपका वर्ग का स्क्वायर कितना होता है, ए स्क्वायर होता है, तो 24 का स्क्वायर साइड का स्क्वायर, तो ये आपका 576 मीटर स्क्वायर हो जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यहाँ पे बोला गया यदि किसी संख्या के 90 परसेंट का मान 621 है तो उस संख्या के 20 परसेंट के 50 परसेंट का मान कितना होगा। अब आप यहाँ पे ये मान सकते हैं वो नंबर क्या है वो x मान के भी कर सकते हैं। आप बोलेंगे कि मान लिया कि नंबर x है, फिर x का 90 परसेंट छः सौ इक्कीस है, फिर x आ जाएगा तो उसका 20 परसेंट का 50 परसेंट आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो वही चीज़ हम 90 x लिखते नहीं है, हम सीधे बोल देते हैं 90 परसेंट की वैल्यू कितनी है, 90 परसेंट की वैल्यू 621 है, तो आपका जो नंबर होगा वो 100 परसेंट होगा। तो एक परसेंट की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, आप बोलेंगे एक परसेंट की वैल्यू छः सौ इक्कीस बट्टे नब्बे हो जाएगी, ठीक है। और आपका 100 की इसको 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ से आपका 100 परसेंट की वैल्यू यानी कि नंबर आपको पता चल जाएगा। आप देखेंगे जीरो से जीरो और ये आपका नौ छक्का चौवन और छः दो आठ एक नौ, नौ नौ इक्यासी, तो छः सौ नब्बे जो है वो आपका ओरिजिनल नंबर आ गया, ठीक है। यानी कि जो नंबर है वो 690 है। अब 690 का आपको क्या करना है, 690 का 20 परसेंट के 50 परसेंट का मान कितना होगा ये निकालना है। तो आप कहोगे कि 690 का 20 परसेंट ये हो जाएगा, ठीक है। आपको इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। अब इसी का आपको क्या निकालना है, इसी का आपको 50 परसेंट भी निकालना है, तो इसको 50 परसेंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है, 50 परसेंट। तो अब यहाँ से आप देखेंगे ये कितना हो जाएगा, दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, और यहाँ से 50 से आपका हो जाएगा दो बार और दो से दो, तो यहाँ से आपका 69 इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो ये इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे ए बी से पच्चीस वर्ष छोटा है। पंद्रह वर्ष बाद बी की आयु सी की आयु की दोगुनी हो जाएगी। बी की वर्तमान आयु सी की वर्तमान आयु की तीन गुनी है। ए की वर्तमान आयु कितनी है? ठीक है, इस क्वेश्चन को आप सभी करें, खुद से आपको ज़रूर करना है, आप जैसे भी करते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या बोला गया, ए बी सी तीन लोग हैं, तो यहाँ पे एक चीज़ तो ये बोला है कि जो बी की वर्तमान आयु है वो सी की वर्तमान आयु की तीन गुनी है। आप ये मान लो कि सी की वर्तमान आयु एक्स है तो बी की क्या हो जाएगी, थ्री एक्स है। ठीक है, ये बन गया। और यहाँ पे ये भी बोला है ए जो है बी से पच्चीस वर्ष छोटा है, तो बी की आयु थ्री एक्स है तो ए की क्या हो जाएगी, three x minus twenty five हो जाएगी। ठीक है, ये सही हो गया जो जो बोला है। अब उसके बाद देखो, उसके बाद क्या बोला है कि पंद्रह वर्ष बाद बी की आयु, ठीक है, सी की आयु की दुगनी हो जाएगी। तो आप देखो पंद्रह वर्ष बाद बी की आयु कितनी होगी, पंद्रह साल बाद आप कहोगे थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन होगी, और सी की आयु भी पंद्रह साल बाद एक्स प्लस फिफ्टीन होगी। लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया है कि बी की जो आयु है पंद्रह साल बाद वो आपका क्या हो जाएगी, सी की आयु की दो तीन गुनी हो जाएगी। तो पंद्रह साल बाद बी की आयु थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन है, और ये क्या बोला दूसरे केस में सी की दुगनी हो जाएगी, तो आप बोलोगे two into x plus fifteen हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकाल लोगे, ये दोनों बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ से आप देखोगे three x plus fifteen equal to two x plus thirty हो जाएगा। यहाँ से आप देखोगे एक्स आ जाएगा और एक्स की वैल्यू फिफ्टीन आ जाएगी। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू फिफ्टीन आ गई। अब आपसे क्या बोला है, ए की वर्तमान आयु, ए की वर्तमान आयु एक्स की वैल्यू यहाँ रख देंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस माइनस पच्चीस कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, जो कि इसका सेकेंड ऑप्शन है। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा होगा, जो क्वेश्चन में बोला है वही करना है। पहले हमने ये कंडीशन है यहाँ पे जो बोली थी वो लिख लिया। उसके बाद देखा हमने बी की आयु क्या है, बी की आयु पंद्रह साल बाद थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन हो जाएगी, एक केस आपको पता चला। लेकिन इसने ये भी बोला कि बी की आयु पंद्रह साल बाद सी की दोगुनी हो जाती है, तो यानी कि बी की आयु हमें दो तरीके से पता चल गई। एक तो थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन थी, तो ये बराबर किसके हो जाएगी, two into x plus fifteen के। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी और एक्स की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो आपकी ए की आपकी आयु आ जाएगी, जो कि आपका बीस वर्ष है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पांच बॉक्स बक्सों ए बी सी डी और ई में से बी ए से तीन गुना भारी है। ठीक है, आप यहाँ पर कंडीशन बना के भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे बोला आप स्टार्टिंग से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप यहाँ पे क्या बोला है, बी जो है ए से तीन गुना भारी है, तो आप बोल सकते हैं बी इक्वल टू कितना है, थ्री ए। सी ई से चालीस के जी भारी है, तो आप ये बोल सकते हैं सी इक्वल टू कितना है, ई प्लस फोर्टी। ठीक है, ई से चालीस के जी। डी ई से साढ़े तीन गुना भारी है, तो आप ये बोल सकते हैं डी साढ़े तीन गुना भारी है ई से, तो थ्री पॉइंट फाइव इंटू ई हो जाएगा। आगे क्या लिखा है, सी ए से पाँच गुना भारी है, तो आप देखोगे सी इक्वल टू कितना है यहाँ पे, फाइव ए हो जाएगा। और आगे बोला गया ई का वजन चालीस के जी है। अब ई का वजन यहाँ पे कितना दे दिया है, चालीस, तो अब आप चालीस रखें तो आपको वैल्यू निकलते जाएंगी। और आपसे बोला कि इनमें से कौन सा सबसे हल्का है और उसका भार कितना है। तो अब ये ई की वैल्यू आप 40 रखेंगे तो यहाँ पे सी की वैल्यू आ जाएगी, ई की वैल्यू 40 रखेंगे 80 हो जाएगा, सी 80 हो गया और डी कितना हो जाएगा 40 इंटू तीन, चार तिया एक सौ बीस हो गया और यहाँ पे आपका 140 हो जाएगा, ठीक है, 140 हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे ई की वैल्यू तो यहाँ पे डी की आ गई। और अब आपको चाहिए क्या, सी और डी आपका आ गया, ठीक है, और कौन सी वैल्यू बची है, B equal to three A है, ठीक है, B equal to three A और C equal to five A है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो सी की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू 80 है, तो सी की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो आपको ए की वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है, 80 इक्वल टू फाइव ए हो जाएगा। ए की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, 16 आ जाएगी। ए की वैल्यू 16 आ गई तो बी की कितनी आ जाएगी, सोलह तिया अड़तालीस आ गई। तो सभी की जो वैल्यू थी वो आपको पता चल गई है, सभी का वेट आपको पता चल गया। तो आपसे बोला है कि सबसे हल्का कौन सा है, तो आप सीधे देखेंगे ए, ए का जो वेट है वो 16 है, तो सबसे हल्का ए है, ठीक है, जिसका वेट 16 के जी है, तो सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं किस तरीके से आपने करना है और ऐसे भी आप कर सकते हैं इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसे बताएं। यहाँ पे लिखा गया अवनीश ने एक परीक्षा में 78% अंक प्राप्त किए और कपिल ने उसी परीक्षा में 64 अंक प्राप्त किए। यदि कपिल और अवनीश द्वारा प्राप्त अंकों का योग 923 है, सेम क्वेश्चन है जो हमने पहला किया था। अब हम सीधे एक्स नहीं मानेंगे, हम देखेंगे 78% और 64%, ठीक है, इनका सम जो है वो आपका 923 है। तो आप देखेंगे 78 प्लस 64, ये आपका सम कितना दिया है, 78 प्लस 64 आपका हो जाएगा 142। तो 142 की वैल्यू आपकी कितनी दी गई है, 142 की वैल्यू आपकी दी गई है 923, ठीक है, 923, 142% है, ठीक है, ये परसेंट आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ से आपको 100% की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, 100% आपके टोटल नंबर होंगे जो आपका जिसमें से मार्क्स दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 100% की वैल्यू की आप 100 की भी नहीं निकालनी है आपको, यहाँ पे सीधे आपको क्या निकालना है, तो कपिल द्वारा परीक्षा में प्राप्त किए गए अंक ज्ञात कीजिए। तो कपिल ने कितने परसेंट अंक प्राप्त किए, 64%, तो सीधे 64% की वैल्यू निकालनी है। 142% की 923 है, तो 64% की कितनी हो जाएगी, नौ सौ तेईस बट्टे एक सौ बयालीस, ये एक परसेंट की होगी, तो चौंसठ की तो मल्टीप्लाई कर देंगे चौंसठ से। तो यहाँ से आप देखें परसेंट से परसेंट कैंसिल हो जाएगा। अब इसे आप देखें किससे आप इसे डिवाइड करेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आप दो से कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप दो से करते हैं तो चार दो सात एक आठ, ठीक है, दो से कर लेते हैं, दो सत्ते चौदह, दो एकम दो, और यहाँ पे बत्तीस हो जाएगा। इकहत्तर से नौ सौ तेईस आपका जाएगा क्या, तीन, ठीक है, इकहत्तर से आप देख सकते हैं नौ सौ तेईस, अगर मैं दस बार करूँगा सात सौ दस हो जाएगा, और मुझे यूनिट डिजिट तीन चाहिए तो तेरह बार जा सकता है, तेरह एकम तेरह की तीन, एक तिरसत्ते इक्यानबे और एक बयानबे, तो ये आपका तेरह बार जा रहा है, तेरह बार चले गया तो यहाँ से अंक कितने आ जाएंगे, तेरह दूनी छब्बीस, दो तेरह तिया उनचालीस और दो इकचालीस, चार सौ सोलह। तो ये आपका आ गया जो अवनीश ने अंक प्राप्त किए हैं वो चार सौ सोलह है, सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा, आप एक्स मान के भी कर सकते हैं। एक्स से कैसे आपको करना है मैंने शुरुआत में ही आपको बना दिया, बता दिया था। आप ये बोल सकते हैं कि टोटल अंक एक्स थे, एक्स का 78% प्लस एक्स का 64% आपको कितना दिया गया, 923 दिया गया। यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे, फिर उसका आप कितना निकालेंगे, चौंसठ परसेंट निकालेंगे, जो कि आपके कपिल के अंक हैं, ठीक है। कपिल के अंक आपको निकालने हैं। तो इस तरीके से आप डायरेक्ट भी ऐसे कर सकते हैं इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये आपका वेन डायग्राम का क्वेश्चन है। यहाँ पे बोला गया 98 विद्यार्थी की एक कक्षा में सभी विद्यार्थी तीन खेल हैं, स्नूकर, शतरंज और टेनिस में से कम से कम एक खेल खेलते हैं। तो आपको वेन डायग्राम में आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे, मैं इसे थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ, ठीक है, ये है, ठीक है। यहाँ पे बोला गया तीन खेल हैं, तो आप ये बोल सकते हैं, एक तो आपका स्नूकर ये है, दूसरा जो आपका गेम है वो आपका है चेस, इस ये जो इस कलर में वो आपका चेस है, तीसरा जो है वो आपका क्या है, टेनिस है, जो इस कलर में वो आपका टेनिस है, ठीक है। तो ये आपका टेनिस हो गया, ये आपका चेस है और ये आपका स्नूकर है, ठीक है, ये स्नूकर है। अब यहाँ पे बोला गया है स्नूकर जो है आपका 42 स्टूडेंट जो है वो स्नूकर खेलते हैं, यानी कि जो इस कलर में येलो कलर में ये 42 है पूरा, जहाँ तक येलो कलर आपको दिख रहा है इसका टोटल क्या है, 42 है। तो 42 जो है वो आपका स्नूकर खेलते हैं। 49 प्ले टेनिस, 49 टेनिस खेलते हैं, यानी कि रेड वाले जो हैं पूरे वो 49 हैं। और चेस 43 आपका चेस खेलते हैं, यानी कि इस कलर में जो है वो 43 है। अब आगे बोला गया था total number of student who play any and only two games is 29, यानी कि जो दो गेम खेलते हैं वो कितने हैं, 29 है। तो आप देख सकते हो इसको, ये आपका जो यहाँ पे दिखता है ये दो गेम खेलते हैं, यानी कि येलो वाला और ये स्नूकर और चेस वाला, यानी कि जो दोनों गेम खेलते हैं वो ये वाला पार्ट यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये आपके कितने हैं, 29 हैं, ठीक है। ये आपका बोला गया है total number of student who play any only two game is 29, यानी कि जो भी इस ये वाला पार्ट हो गया और ये वाला पार्ट हो गया जो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये और ये पार्ट है, ये आपका टोटल 29 है। आगे लिखा गया है five student play all the three games. आप देखो कौन सा पार्ट यहाँ पे फाइव स्टूडेंट को दिखाएगा, तो आप कहेंगे ये बीच वाला पार्ट, तो ये आपके फाइव स्टूडेंट है जो तीनों गेम खेलते हैं। उसके बाद बोला गया है the number of student who play only snooker and only chess is equal, ठीक है, जो ओनली स्नूकर खेलते हैं और चेस खेलते हैं वो बराबर हैं, यानी कि आप कह सकते हैं जो ये वाला पार्ट है यहाँ पे, ये बचा हुआ पार्ट, ये वाला पार्ट, ठीक है, इतना सा जिसको मैं इस तरीके से दिखा रहा हूँ, ये दोनों जो हैं ये इक्वल प्लेयर हैं, ठीक है, यानी कि ये इक्वल बोल रहे हैं। उसके बाद बोला है eleven students play only snooker and tennis, ठीक है, जो इलेवन स्टूडेंट हैं वो आपके क्या हैं, वो स्नूकर और टेनिस खेलते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, eleven student play only snooker and tennis. तो स्नूकर और टेनिस को कौन सा आपका रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आप कहेंगे ये वाला पार्ट, ये आपके इलेवन है। उसके बाद आपका बोला है six student play only snooker and chess, six जो है स्नूकर और चेस खेलते हैं, तो ये आपका पार्ट सिक्स डिनोट करेगा। ठीक है, तो how many student play only tennis, तो आपको बताना है ओनली टेनिस कितने खेलते हैं, तो आपको ओनली टेनिस का मतलब आपको ये वाला पार्ट बताना है कि ये आपका ओनली वाला कितना है। ठीक है, तो अब आप देख सकते हैं ये छः है, ये पाँच है, इलेवन है, तो येलो वाले कितने हो जाएंगे आप बताएं। ठीक है, यहाँ पे इतना जो पोर्शन बचा है ये कितना होगा, ठीक है, ये आपका ये पोर्शन कितना होगा, इतना बचा हुआ, टोटल फोर्टी टू है, तो आप देखेंगे छः पाँच ग्यारह ग्यारह बाईस, बाईस माइनस कर देंगे तो आप देखिए दो में से दो जीरो, चार में से दो दो, ये आपका जो बचा हुआ पार्ट है ये बीस आपका डिनोट करेगा। ठीक है, ये बचा हुआ बीस है। और एक लाइन आपका ये भी बोला था कि आप देखो यहाँ पे लिखा है the number of student who play only snooker and only chess is equal, जो ओनली स्नूकर और चेस खेलते हैं वो बराबर हैं, तो बीस ये हैं तो बीस ये भी होंगे। तो अब आप देखो ये खेलने वाले कितने हो जाएंगे, बीस छः छब्बीस, छब्बीस और पाँच इकतीस। ठीक है, इकतीस में से जो बचेंगे वो इस पार्ट में आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ से माइनस करेंगे, तीन में से एक दो, चार में से तीन एक, तो बारह जो होंगे वो यहाँ आएंगे। ठीक है, और आप ऐसे भी निकाल सकते थे बारह, आपसे इस लाइन में बोला गया था जो टोटल नंबर है जो दो गेम खेलते हैं, ठीक है, उनकी ट्वेंटी नाइन है, तो आप देखो छः ये है, इलेवन है, ग्यारह और छः सोलह हो जाएगा, यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, सॉरी ग्यारह और छः आपका सत्रह होगा, और सत्रह और बारह आपका उन उनतीस हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से भी आप निकाल सकते थे। अब आपको बताना है कि ओनली आपके टेनिस कितने खेलते हैं, तो फोर्टी नाइन से माइनस करेंगे, इलेवन प्लस फाइव प्लस बारह, तो आपका कितना हो जाएगा ग्यारह पाँच सोलह, सोलह और बारह आपका कितना होगा, सोलह बारह आपका अट्ठाईस हो जाएगा, तो अट्ठाईस माइनस करेंगे, नौ में से आठ एक, चार में से दो दो, तो आपका इक्कीस हो जाएगा। इक्कीस प्लेयर जो हैं जो ओनली टेनिस खेलते हैं, ठीक है, यहाँ इस वाले पार्ट में जो है वो आपके कितने हैं, इक्कीस हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं आसानी से जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है उसको आप पढ़ें तो आसानी से आप कर लेंगे। बाकी आपने पहले भी क्वेश्चंस किए होंगे तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे क्या है, पाँच वर्ष पहले तरुण और सौरभ की आयु का अनुपात चार रेशियो एक था। ठीक है, पाँच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात दो रेशियो एक हो जाएगा। सौरभ की वर्तमान आयु कितनी होगी? इसे आप शॉर्टकट से भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मैं आपको बेसिक से समझा देता हूँ। यहाँ पे बोला गया पाँच वर्ष पहले, आप ये मान लो जो करंट में उनकी एज थी वो एक्स और वाई थी, किसकी, तरुण और सौरभ की। ठीक है, आपने कहा कि तरुण और सौरभ की जो एज थी, ठीक है, तरुण की और सौरभ की एक्स और वाई थी करंट में। ठीक है, अब आपसे बोला गया पाँच साल पहले कितना रेशियो था, ठीक है, चार रेशियो एक था, तो आप जब पाँच साल पहले जाओगे तो माइनस करोगे, यानी कि एक्स माइनस फाइव और एक वाई माइनस वाई माइनस फाइव आपका कितना है, फोर अपॉन एक है, और पाँच साल बाद कितना है, दो रेशियो एक, तो आप कहेंगे पाँच साल बाद तो x plus five upon y plus five आपका हो गया कितना है, टू अपॉन वन। तो यहाँ से आप x और y की वैल्यू निकाल लोगे, इक्वेशन निकाल लोगे। जैसे आप यहाँ पे देखोगे क्या आ जाएगा, x minus five equal to four y minus twenty हो जाएगा। तो यहाँ से आप देखोगे x इक्वल टू क्या वैल्यू आ जाएगी, फोर वाई प्लस का फाइव होगा तो माइनस फिफ्टीन, एक्स की वैल्यू यहाँ पे फोर वाई माइनस फिफ्टीन आ गई, इक्वेशन एक आ गई, ठीक है, यहाँ से। और यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आपका x plus five equal to two y plus ten हो जाएगा, ठीक है, इसे सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ से आप देखोगे x की वैल्यू यहाँ पे आप रख लो, फोर वाई माइनस फिफ्टीन आप रखोगे, four y minus fifteen plus five equal to two y plus ten हो गया। यहाँ से आप देखोगे टू वाई, ये टू वाई को यहाँ लाओगे तो टू वाई हो जाएगा और माइनस का टेन होगा, माइनस का टेन वहाँ जाएगा तो ये आपका प्लस का टेन हो जाएगा। तो यहाँ से ट्वेंटी हो जाएगा और y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दस आ जाएगी। Y की दस आ गई तो आपसे क्या बोला है, what is the present age of Saurabh. तो प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी, आपने x और y मानी थी तो y की वैल्यू टेन हो जाएगी, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। बाकी आप कैसे करेंगे, जैसे आप देखो रेशियो में आपका दिया हुआ है, आपसे बोला गया है पाँच साल पहले जो एज थी वो चार रेशियो एक थी, ठीक है, ये आपकी करंट एज थी, और पाँच साल बाद जो एज थी वो टू रेशियो वन थी। अब आप देखोगे इनके बीच में जो गैप है वो आपका दस साल का होना चाहिए, ठीक है, दस साल का होना चाहिए, लेकिन रेशियो में आप देखोगे इनके बीच का गैप चार से दो का दो है और यहाँ पे जीरो है। तो इस रेशियो को हम बराबर करते हैं, इस गैप को हम बराबर करते हैं। तो गैप को बराबर कैसे करते हैं, नीचे वाले के डिफरेंस से ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करते हैं और ऊपर वाले के डिफरेंस से नीचे वाले को। अब आप कैसे करेंगे, दो और इसका एक होगा तो ऊपर तो चार और एक ही आना है, नीचे चार और एक का डिफरेंस कितना हुआ, तीन हुआ, तो तीन से नीचे वाले को मल्टीप्लाई करोगे तो ये तीन दूनी छः हो जाएगा और ये तीन हो जाएगा। अब देखो इनका जो डिफरेंस होगा छः से चार दो है, तीन से एक दो है, तो यानी कि रेशियो में जो डिफरेंस है वो दो है, जबकि दस साल का होना चाहिए, तो दो की वैल्यू दस होगी तो एक की आपकी कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर एज आप निकालोगे तो पाँच चक्को बीस और पाँच हो जाएगी। अब आपको पाँच साल बाद जाना है तो यहाँ पे प्लस फाइव ऐड करोगे तो दस आ जाएगी सौरभ की एज, ठीक है, इस तरीके से कर सकते हो। यहाँ भी आप पाँच रख सकते हो, छः पंचे तीस और पाँच दिया पंद्रह, तो यहाँ से आपको माइनस करना होगा प्रेजेंट एज में जाने में, तो माइनस पाँच करोगे तो आपको दस मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे आप देखें महिलाओं की राष्ट्रीय श्रृंखला शुरू होने से पहले मिताली का औसत स्कोर पैंतालीस था। महिलाओं की दस मैचों की राष्ट्रीय श्रृंखला में उसका कुल स्कोर पाँच सौ रन था। यदि श्रृंखला के बाद उसका नया औसत जो है सैंतालीस दशमलव पाँच हो जाता है तो आपसे पूछा गया उसके द्वारा अब तक खेले गए मैचों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। तो आप ये मान लो जो राष्ट्रीय श्रृंखला होने वाली थी उससे पहले उसने एक्स में एक्स मैच खेले थे, ठीक है, तो आप कहेंगे एक्स मैच में जो औसत स्कोर था वो 45 था। ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं, और 45 औसत स्कोर था। तो आप ये बोल सकते हैं एक्स मैच में टोटल आपके रन कितने हो जाएंगे, ठीक है, रन कितने हो जाएंगे, पैंतालीस एक्स हो जाएंगे। ये आपका एवरेज है और ये आपके क्या है, टोटल मैच है। तो एवरेज बराबर आपको पता ही है, एवरेज बराबर क्या होता है आपका, sum of observation upon number of observation. ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल जो रन हो जाएंगे एक्स मैच में वो पैंतालीस एक्स हो जाएंगे। उसके बाद बोला गया 10 मैचों की राष्ट्रीय श्रृंखला में उसका कुल स्कोर 500 रन था, यानी कि उसके बाद जो 10 मैच खेले उसमें टोटल स्कोर कितना था, 500 रन था। अब देखो ये आपका पहले बनाए हुए रन है, ये उसके बाद 10 मैचों में, तो टोटल रन आपके कितने हो गए, फोर्टी फाइव एक्स प्लस पाँच सौ हो गए। और टोटल मैच आपके कितने हो जाएंगे, टोटल मैच एक्स तो उसने पहले खेले थे और 10 उसने राष्ट्रीय श्रृंखला में खेले, तो एक्स प्लस टेन हो जाएंगे। तो इसका ये आपका एवरेज निकल जाएगा। और ये एवरेज आपका दिया है कितना, टोटल यदि श्रृंखला के बाद उसका नया एवरेज सैंतालीस दशमलव पाँच हो जाता है तो ये आपका सैंतालीस दशमलव पाँच दिया हुआ है। तो यहाँ से आप इसे सॉल्व कर लेंगे। तो इसे अगर आप सॉल्व करते तो ये forty five x plus five hundred आएगा और यहाँ आप देखेंगे ये forty seven point five x plus यहाँ पे चार सौ पिछहत्तर आ जाएगा। ठीक है, इसे आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका यहाँ कितना आएगा, तो आप देखेंगे चार सौ सैंतालीस दशमलव पाँच पाँच इधर पैंतालीस एक्स को यहाँ भेज दें तो ये आपका टू पॉइंट फाइव एक्स हो जाएगा। ठीक है, और चार सौ पिछहत्तर पाँच सौ में से चार सौ पिछहत्तर जाएगा तो ये आपका कितना होगा, पच्चीस होगा। ठीक है, पच्चीस हो जाएगा और x की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ जाएगी, दस आ जाएगी। तो x की वैल्यू दस आ गई। तो आपसे क्या बोला गया है, अब उसके द्वारा अब तक खेले गए कुल मैच, तो x तो उसने पहले खेले थे और दस उसके बाद खेले, तो टोटल कितने मैच हो जाएंगे, ट्वेंटी हो जाएंगे, दस प्लस दस ट्वेंटी। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। ठीक है, सभी को समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसे देखें यहाँ पे क्या दिया गया है, एक कॉलेज में पूरे शिक्षण स्टाफ का औसत वेतन वे, औसत वेतन जो है वो दो हज़ार प्रतिदिन है। पुरुष शिक्षकों का औसत वेतन पच्चीस सौ है और महिला शिक्षकों का औसत वेतन बारह सौ है। यदि पुरुष शिक्षकों की संख्या सोलह है तो कॉलेज में महिला शिक्षकों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसे आप एलिगेशन से भी कर सकते हैं और बेसिक से भी कर सकते हैं। ठीक है, एलिगेशन से आप कैसे करेंगे, आप देखोगे कि महिला जो है, महिला का बारह सौ है तो आप इस तरीके से बारह सौ लिख देंगे। पुरुष का जो औसत वेतन है वो पच्चीस सौ है, पच्चीस सौ यहाँ लिख दीजिए और बीच में आपका दोनों का औसत वेतन है दो हज़ार, दो हज़ार यहाँ लिख देंगे। तो आप डिफरेंस देखेंगे यहाँ कितना आ जाएगा आपका, डिफरेंस आपका आ जाएगा यहाँ आठ सौ और इधर आपका पाँच सौ। तो रेशियो क्या हो गया, रेशियो आपका बन जाएगा पाँच आठ का। और आपसे बोला गया है जो मेल टीचर है वो कितने हैं, सोलह हैं, यानी कि मेल आपके ये थे, तो आठ की वैल्यू कितनी दी गई है, सोलह दी गई है। तो आठ की वैल्यू सोलह, तो एक की वैल्यू दो हो जाएगी। और आपको बताना है then find the number of female teacher. Female teacher कितने हैं, पाँच हैं, तो पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक की वैल्यू दो है तो पाँच की आपकी दस हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, दस होगा। आप इसे बेसिक से भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे मान लीजिए मेल और फीमेल का पहले आपको किस तरीके से आप करेंगे वो भी आप देख सकते हैं। आप ये देखेंगे कि पहले मेल और फीमेल का जो औसत वेतन है वो दो हज़ार है, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हैं मेल और फीमेल का जो औसत वेतन है वो आपका दो हज़ार है। उसके बाद बोला ये किसके बराबर होगा, ये मेल का वेतन पच्चीस सौ यानी कि पच्चीस सौ इंटू एम के बराबर होगा, प्लस फीमेल का बारह सौ है, ठीक है, बारह सौ इंटू एफ, ठीक है। इसे आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से भी आपका फीमेल की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, ठीक है। तो आप इसे भी कर सकते हैं सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है चारवीं और वैष्णवी की वर्तमान आयु का अनुपात चार रेशियो पाँच है। युविका चारवीं से दो वर्ष बड़ी है लेकिन वैष्णवी से पाँच वर्ष छोटी है। वैष्णवी की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, ठीक है। इसे आप करें किस तरीके से आप करेंगे, ठीक है। आप मान लीजिए कि चारवीं और वैष्णवी की वर्तमान आयु का अनुपात जो है सी रेशियो वी जो है वो फोर और फाइव है। तो आप मान लीजिए कि यहाँ पे एक्स से मल्टीप्लाई कर लीजिए। आप ये मान लीजिए सी की जो आपकी आयु है वो फोर एक्स है और जो वैष्णवी की सी मतलब चारवीं, वैष्णवी का मतलब वी मतलब वैष्णवी, इसकी जो आयु है वो आपका फाइव एक्स है, ठीक है। आपका रेशियो मेंटेन है इसलिए हम एक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। फोर एक्स फाइव एक्स है। अब आगे क्या बोला है, युविका चारवीं से दो वर्ष बड़ी है, तो युविका जो है चारवीं से दो वर्ष बड़ी है, तो युविका ये है, ठीक है। युविका चारवीं से दो वर्ष बड़ी है, चारवीं की एज फोर एक्स है तो फोर एक्स प्लस टू हो जाएगी युविका। और बोला है लेकिन वैष्णवी से पाँच वर्ष छोटी है, तो वैष्णवी से पाँच वर्ष छोटी है तो यहाँ से युविका क्या हो जाएगी, फाइव एक्स माइनस फाइव हो जाएगी। तो अब आप देखो युवा युविका की जो है दो तरीके से आपकी एज आ गई, एक जगह तो फाइव एक्स माइनस फाइव है, एक जगह फोर एक्स प्लस टू है। तो इन दोनों को बराबर आप कर लो, four x plus two equal to five x minus five, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो आप देखोगे एक्स यहाँ आ गया, फाइव यहाँ चले जाएगा सात, तो एक्स की वैल्यू सात आ गई। और आपसे बोला क्या गया है, वैष्णवी की वर्तमान आयु यानी कि वी की, तो यहाँ पे सात रख दो, सात पंचे पैंतीस इसका आंसर होगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट दिया गया है दो वृत्तों, वृत्त ए और वृत्त बी, जिनकी त्रिज्याएं क्रमशः चार सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है, के का क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो आपको पता है पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है, पाई आर स्क्वायर है। तो यहाँ पे आप देखो पाई आर स्क्वायर पहले का चार है तो आप कहोगे पाई इंटू चार स्क्वायर हो जाएगा, दूसरे का आपका क्या है आठ है तो पाई इंटू आठ स्क्वायर हो जाएगा। तो पाई से पाई कैंसिल, चार चक्को सोलह, आठ अट्ठा चौंसठ, तो ये आपका किस किससे जाएगा सोलह से, सोलह एकम सोलह, सोलह चक्को चौंसठ, तो एक रेशियो चार हो जाएगा दोनों वृत्तों का आपका उनके क्षेत्रफल का अनुपात, ठीक है। यही आपसे पूछा गया है क्षेत्रफल का अनुपात, तो एक रेशियो चार, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
नेक्स्ट है एक हज़ार तीन की राशि ए बी और सी में ग्यारह तेईस पच्चीस के अनुपात में बांटा जाना है। बी को ए से कितने रुपए अधिक मिलेंगे? ठीक है, कितने रुपए अधिक मिलेंगे? तो आप देखो रेशियो में जो है ए बी सी का ये रेशियो है, तो आप देखेंगे बी को ए से कितने रुपये अधिक मिलेंगे। अगर आप रेशियो में देखोगे तो तीन एक, तीन में से एक दो और दो में से एक बारह, रेशियो में जो है बारह आपका अतिरिक्त मिल रहा है। तो आप सीधे सीधे ये भी देख सकते हैं, बारह का मल्टीपल भी आप देख सकते हैं, लेकिन आप बेसिक से ही करें। आप देखो ए बी सी, ठीक है, आपने कहा कि ये रेशियो है तो इसको एक्स से मल्टीप्लाई करो तो ए के बाद जो पैसा है वो इलेवन एक्स है, यहाँ तेईस एक्स है और ये आपका पच्चीस एक्स है। इसका सम जो दिया गया है वो आपका कितना दिया गया है, सम दिया गया है एक हज़ार तीन, ठीक है, एक हज़ार तीन दिया गया है, एक हज़ार तीन। तो यहाँ से आप इन सबको ऐड करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, पच्चीस और तीन अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है, तेईस पच्चीस और तेईस आपका अड़तालीस हो गया, अड़तालीस और इलेवन आपका कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। तो ये आपका फिफ्टी नाइन एक्स होगा, फिफ्टी नाइन एक्स की वैल्यू आपका एक हज़ार तीन है। अब ये एक्स लिखते नहीं है, हम सीधे क्या करते हैं, इनको ऐड कर लेते हैं, इलेवन तेईस पच्चीस को ऐड कर लेते हैं। हमें पता है इसकी फिफ्टी नाइन आएगा, फिफ्टी नाइन की वैल्यू एक सौ तीन है और हमें इसके डिफरेंस की वैल्यू निकालनी है, यानी कि बारह की वैल्यू निकालनी है। तो सीधे बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे एक्स कितना आ जाएगा, एक हज़ार तीन बट्टे फिफ्टी नाइन आ जाएगा। अब हमें पता है कि बी ए से कितना अधिक है। आप देखो बी जो है ए से कितना अधिक है, बारह एक्स है, तो आप सीधे से बारह से मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका कितना आ जाएगा, अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो फिफ्टी नाइन से ये आपका पूरी बार जाएगा, ठीक है, दस बार आपका कितना हो जाएगा पाँच सौ नब्बे। तो आपको यहाँ पे क्या चाहिए, तीन चाहिए, तो आपका सत्रह नम्मा एक सौ तिरपन होता है, तो सत्रह बार ये जा सकता है, तो सत्रह नम्मा एक सौ तिरपन तीन पंद्रह और सत्रह पंचे पिचासी और पंद्रह आपका सौ हो जाएगा। तो ये आपका सत्रह बार कटेगा, तो x की वैल्यू सत्रह आ गई। तो आपको बताना है यहाँ पे बी ए से कितना ज़्यादा है, तो आपको साफ साफ दिख रहा होगा बी जो है वो बारह एक्स से ज़्यादा है, तो x की वैल्यू सत्रह है, तो बारह बारह इंटू एक्स कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस चार, तीन सत्रह एकम सत्रह और तीन बीस दो सौ चार हो गया, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन दो सौ चार। अब यहाँ पे जैसे मैंने x माना है तो आपको x मानने की ज़रूरत नहीं थी, आप सीधे करते, आप बोलते फिफ्टी नाइन की वैल्यू एक हज़ार तीन है और आपको बताया कि इनका डिफरेंस जो है बारह है, ठीक है, बारह ज़्यादा तो बारह की वैल्यू निकालनी है, आप सीधे एक हज़ार तीन बट्टे फिफ्टी नाइन इंटू बारह इस तरीके से भी आप इसे कर सकते थे, या आप ये भी देख सकते थे, ठीक है, यहाँ पे बारह का है तो बारह का मल्टीपल होना चाहिए, अगर एक ही ऑप्शन होगा तो वही इसका राइट आंसर हो जाएगा और यहाँ पे जो आंसर है वो आपका दो सौ चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे क्या है, विनीत, प्रतीक और मयंक के बीच कुल दो लाख पचानवे हज़ार की राशि इस प्रकार बांटी जानी है कि विनीत को मयंक से आधी राशि मिले और प्रतीक को विनीत से पच्चीस हज़ार कम मिले, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक आपका विनीत है, दूसरा आपका प्रतीक है, तीसरा आपका कौन है, मयंक है, ठीक है। टोटल राशि इतनी है आपकी ये। विनीत को मयंक से आधी राशि मिले बोला है, ठीक है। विनीत को मयंक से आधी, तो आप मान लें मयंक के पास टू एक्स राशि है तो विनीत को इसकी आधी राशि है, ठीक है, आधी राशि मिले यानी कि एक्स हो जाएगी, एक्स मिलेगी। और उसके बाद बोला है प्रतीक को विनीत से पच्चीस हज़ार कम मिले, तो प्रतीक को विनीत से यानी कि विनीत की एक्स है तो पच्चीस हज़ार कम, तो एक्स माइनस पच्चीस हज़ार ये हो गया, ठीक है। तो अब आपसे बोला गया है इन तीनों का सम आपका ये टोटल राशि विनीत, प्रतीक और मयंक को मिलेगी और इसकी वैल्यू कितनी है दो लाख पचानबे हज़ार। तो आप इसको ऐड करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा दो लाख पचानबे हज़ार हो गया। और यहाँ से आप x की वैल्यू निकाल लोगे तो यहाँ पे आपका फोर एक्स माइनस पच्चीस हज़ार आ जाएगा। पच्चीस हज़ार यहाँ माइनस करोगे तो आपके तीन जीरो तो ये आ जाएंगे, ठीक है, सॉरी ऐड करोगे, ठीक है, यहाँ माइनस का है तो ऐड होगा और यहाँ पे पाँच पाँच दस की जीरो एक और नौ दो ग्यारह एक बारह और दो एक तीन, ठीक है, ये आपका बत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी चार अट्ठा बत्तीस, ठीक है, आठ के पीछे चार जीरो आ गए, ठीक है, अस्सी हज़ार आ गई x की वैल्यू। अब आपको निकालना क्या है, विनीत को कितनी राशि मिलेगी, तो विनीत को x राशि थी तो x का वैल्यू अस्सी हज़ार आ गया, जो आपका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट देखें यहाँ पे क्या लिखा गया है, तीन वर्ष पहले रवीश की आयु कैलाश की आयु का अंतर जो है अठारह वर्ष था, ठीक है। तीन वर्ष पहले रवीश और जो आपका कैलाश है, ठीक है, आर और के से डिनोट कर रहा हूँ, ये जो डिफरेंस है वो अट्ठारह है। आज से तीन वर्ष बाद रवीश की आयु कैलाश की आयु की तीन गुनी हो जाएगी, ठीक है, यानी कि रवीश की आयु तीन साल बाद कह रहा है, तीन साल बाद जो है रवीश की आयु कैलाश की आयु की तीन गुनी हो जाएगी, ठीक है। तो यानी कि अगर कैलाश की आयु एक है तो रवीश की तीन हो जाएगी। उसके बाद बोला है कि रवीश की वर्तमान आयु कितनी है, तो अगर आप देखेंगे रवीश और जो आपका कैलाश है इनकी आयु के बीच में जो डिफरेंस है वो अठारह वर्ष का है, तो ये डिफरेंस जो होगा हमेशा अठारह वर्ष का ही रहेगा, ठीक है, टाइम के साथ बदलेगा नहीं। जैसे अगर आप अपने आप को देखोगे, आपका भाई होगा या आपकी बहन होगी, अगर वो अभी आपसे दो साल छोटी है तो वो हमेशा आगे भी आपसे दो साल छोटी ही रहेगी। तो सेम आपका ये देखो यहाँ पे बोला है तीन वर्ष बाद रवीश और रवीश की आयु और कैलाश की आयु की तीन गुनी हो जाएगी। तो आप देखो अगर रब-, कैलाश की आयु एक है तो तीन है, तो इनका डिफरेंस कितना होना चाहिए आपका एटीन का होना चाहिए। तो लेकिन यहाँ पर रेशियो है तो रेशियो में जो डिफरेंस है वो आपका टू का है, जबकि एक्चुअली में अट्ठारह का होना चाहिए। तो दो की वैल्यू अट्ठारह है तो एक की वैल्यू नौ हो जाएगी। और आपसे क्या बोला, what is the present age of Ravish in year. तो ये आप देखो यहाँ पे रवीश की आयु कितनी आ जाएगी, अगर आप देखोगे एक की वैल्यू नौ है तो रवीश की कितनी हो जाएगी सत्ताईस हो जाएगी, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगी। अब ये तीन साल बाद है, आपको प्रेजेंट में जाने के लिए तीन साल इससे माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। प्रेजेंट में तो तीन माइनस करोगे तो आपका कितना आ जाएगा चौबीस आ जाएगा। चौबीस इसका राइट आंसर होगा जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। ये रेशियो के तरीके से अगर आपने रेशियो पढ़ा होगा तो आपको आसानी से समझ में आ रहा होगा, नहीं तो आप यहाँ पे ये भी मान सकते हैं कि जैसे ही उसने बोला कि रवीश और जो आपका कैलाश है, इनका जो रेशियो है तीन साल बाद वो एक और तीन का है। तो आप यहाँ पे एक्स मान लीजिए, ठीक है। तो एक्स मानेंगे तो आप इस तरीके से भी करते हैं, आज से तीन वर्ष बाद रवीश की आयु कैलाश की आयु की तीन एक्स मानेंगे तो ये आपकी इनकी रवीश और कैलाश की एक्चुअल में एज हो जाएगी, ठीक है, तीन साल बाद। अब इसका जो डिफरेंस है वो आपको समझना पड़ेगा, इसका जो डिफरेंस है वो आपका कितना होगा, एट्टीन ही होगा, क्योंकि जो उसका डिफरेंस है वो कभी कम नहीं होगा, तीन साल पहले हो या बाद में हो, तो अगर वो उतने साल उनके बीच में इतना डिफरेंस है एज का तो वो हमेशा बराबर होगा। तो यहाँ से टू एक्स की वैल्यू भी आप निकाल सकते हो, ठीक है, टू एक्स की वैल्यू एट्टीन तो एक्स की वैल्यू नाइन आ जाएगी। इसी तरीके से नाइन को यहाँ रखोगे तो नौ तिया सत्ताईस आ जाएगी। अब तीन साल बाद रेशियो था तो माइनस तीन करोगे तो चौबीस आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको, तो ऐसे भी आप कर सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वृत्त की त्रिज्या नब्बे सेंटीमीटर है और यदि इस वृत्त की त्रिज्या को बढ़ाकर निन्यानवे सेंटीमीटर कर दिया जाता है तो इस वृत्त के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो आपको पता है वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर है। पहले जब आपकी रेडियस नब्बे सेंटीमीटर है तो आपका जो आपका क्षेत्रफल आएगा वो कितना आ जाएगा, पाई नाइन्टी सेंटीमीटर नाइन्टी स्क्वायर आ जाएगा। दूसरे केस में आपका कह रहा है रेडियस 99 सेंटीमीटर हो जाती है तो आप इसे ऐसे कर सकते हैं पाई 99 का स्क्वायर हो जाएगा। अब आपसे ये बोला गया है कि ए वन और ए टू का आपका ये आपका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। तो आपको ये बताना है कि परसेंटेज एरिया में कितना परसेंट का चेंज आया, ठीक है, प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, ठीक है, इससे माइनस करेंगे तो आप देखोगे पाई 99 का स्क्वायर माइनस पाई नाइन्टी का स्क्वायर अपॉन, आप देखेंगे अपॉन में आपका क्या है, पाई नाइन्टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, नाइन्टी स्क्वायर इंटू हंड्रेड हो जाएगा। तो यहाँ से आप देखेंगे पाई कॉमन लेंगे तो पाई आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ से A square minus B square क्या होता है, A plus B A minus B, तो आप देखोगे ये आपका one eighty nine into A minus B nine upon नब्बे का स्क्वायर आपका इक्यासी सौ हो जाएगा, ठीक है, इंटू हंड्रेड। तो यहाँ से आप देखेंगे दो जीरो से दो जीरो, नौ नम इक्यासी और यहाँ से नौ दूनी अट्ठारह और नौ एकम नौ, तो इक्कीस परसेंट इसका राइट आंसर आ जाएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन है, ठीक है। आप इस तरीके से आप कर सकते थे बेसिक से बिल्कुल। अब आप ऐसे भी बोल सकते थे, आप देखोगे रेडियस में कितना चेंज आया है, तो आप देखो रेडियस जो है नब्बे से नाइन्टी नाइन हो गया, यानी कि नौ सेंटीमीटर बढ़ी है नब्बे पे, तो परसेंटेज चेंज आपका कितना हो गया, दस परसेंट का चेंज हुआ है। तो दस परसेंट का चेंज रेडियस में हुआ है, तो पाई आर स्क्वायर है, तो आप यहाँ पे सक्सेसिव सक्सेसिव इंक्रीज वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, ठीक है। दस परसेंट का चेंज हुआ है रेडियस में तो A plus B A B upon hundred ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे दस प्लस दस प्लस दस दशांश सौ, सौ अपॉन सौ कितना हो जाएगा एक, तो ये भी आपका इक्कीस परसेंट आ जाएगा। तो यहाँ से भी आप इसे कर सकते हैं, सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट देखो, यहाँ पे बोला गया एक कोचिंग संस्थान में कक्षा दस के छात्रों की संख्या कक्षा बारह में छात्रों की संख्या से एक बट्टे तीन अधिक है। यदि संस्थान में कक-, संस्थान में कक्षा दस और कक्षा बारह के छात्रों की कुल संख्या एक सौ बारह है तो उस संस्थान में कक्षा दस में छात्रों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो आपसे बोला है ये आपके टेंथ है और ये आपका ट्वेल्थ है, तो आपसे क्या बोला है कि कक्षा बारह में छात्रों की संख्या से एक बट्टे तीन अधिक है। तो एक बट्टे तीन का मतलब क्या हो गया, अगर ट्वेल्थ में जो है आपके तीन हैं तो इसका एक ज़्यादा जो है वो दस में, यानी कि तीन का एक ज़्यादा चार, तो आपका चार यहाँ है। ठीक है, इस तरीके से आप x मान सकते हैं। अगर थ्री एक्स आपके ट्वेल्थ में है तो थ्री एक्स का एक बट्टे तीन ज़्यादा जो है वो आपके टेंथ में, तो आप थ्री एक्स का एक बट्टे तीन निकालेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, चार एक्स आ जाएगा। ठीक है, उसको ऐड करेंगे तो आप देखो अब यहाँ पे क्या बोला गया, टोटल जो नंबर है बारह के छात्र, दस और बारह के छात्रों की संख्या का वो एक सौ बारह है। तो आप ये कह सकते हैं four x plus three x equal to आपका कितना है, वन वन टू है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, एक सौ बारह बट्टे सात होगा, जो कि आपका कितना आ जाएगा सोलह। ठीक है, तो ठीक है सोलह, सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक्स की वैल्यू सोलह आ गई। अब आपसे बोला है कि number of student in class ten, tenth में कितने हैं, तो टेंथ ही है तो सोलह चक्को चौंसठ हो जाएगा, एक्स की वैल्यू रखेंगे तो चौंसठ इसका आंसर आएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। ठीक है, सभी को समझ में आ गया होगा कैसे आपको करना है। ठीक है, यहाँ पे यही बोला गया था जो आपके दस में जो बच्चे हैं वो एक बट्टे तीन ज़्यादा हैं बारह के छात्रों से। ठीक है, तो बारह में अगर आपका थ्री एक्स है तो तीन का एक ज़्यादा चार वहाँ हो जाएंगे। ठीक है, तो फोर एक्स और थ्री एक्स होंगे और इनका सम जो है वो आपका एक सौ बारह है, एक्स की वैल्यू आ जाएगी तो आपका टेंथ में बच्चे कितने हैं वो आपका आ जाएगा चौंसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें, इस क्वेश्चन को करें। यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है मोहित और सुदेश ने एक ही दुकान से कलम और कॉपियाँ खरीदी। मोहित ने एक सौ अस्सी देकर तीन कलम और छः कॉपियाँ खरीदी। ठीक है, और सुदेश ने एक सौ सोलह देकर पाँच कलम और दो कॉपियाँ खरीदी। मोहित ने कॉपियाँ खरीदने पर कितने रुपए खर्च किए? तो यहाँ पे इक्वेशन बन जाएगी सिंपल। यहाँ पे बोला गया अगर मोहित ने, मोहित की बात करें तो मोहित ने यहाँ पे तीन कलम, ठीक है, तो आप देख सकते हैं तीन पेन और छः नोटबुक, तीन पेन और छः नोटबुक का कितना, कितने में लिया, वन एट्टी में। ये किसने लिया है, ये आपका मोहित ने लिया है। और दूसरा आपका कौन है, सुरेश ने। सुरेश, सुरेश ने क्या लिया है, पाँच पेन और दो नोटबुक का, दो नोटबुक का कितने में लिया है, एक सौ सोलह में। अब आपसे बोला है मोहित ने कॉपियाँ खरीदने में, ठीक है, नोटबुक खरीदने में कितना स्पेंड किया, तो मोहित ये है तो कॉपियाँ खरीदने में इसने कितना, नोटबुक खरीदने में कितना स्पेंड किया है, सिक्स एन। तो आपको इस सिक्स एन की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो सिक्स एन की वैल्यू आप निकाल लीजिए। तो इसे आप कैसे कैंसिल करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लें, ऊपर वाले को फाइव से कर लें, नीचे वाले को तीन से कर लें, इक्वेशन सॉल्व करनी है। तो यहाँ पे आप देखें कितना आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह पी प्लस तीस एन इक्वल टू अट्ठारह पंचे नब्बे, ठीक है, नौ सौ, और नीचे आप करेंगे पाँच तिया पंद्रह पी प्लस सिक्स एन, और यहाँ पे तीन से तीन सौ सोलह तिया अड़तालीस, तो आपका कितना हो जाएगा, तीन सौ अड़तालीस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप कैंसिल करेंगे इसे, ये आपका कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से ये आपका कैंसिल होगा पंद्रह पी, तो ये आपका चौबीस एन आएगा। और यहाँ आप देखें दस में से आठ दो, और यहाँ पे कितना नौ में से चार पाँच, और यहाँ कितना हो जाएगा आठ में से तीन पाँच, ठीक है, पाँच सौ बावन आ जाएगा। तो एन की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ जाएगी, आप ये भी देख सकते हैं। आपको सिक्स से एन की वैल्यू निकालनी है तो चार से डिवाइड कर लिए दोनों साइड, तो चार छक चौबीस सिक्स एन हो गया। और यहाँ आप करेंगे तो चार एकम चार, ठीक है, एक चार तिया बारह, चार अट्ठा बत्तीस, तो एक सौ अड़तीस इसका आंसर आ जाएगा सिक्स एन का। तो जो कि आपका क्या ऑप्शन होगा, सेकेंड ऑप्शन राइट आंसर होगा, ठीक है। समझ में आ गया, इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है, कैसे भी आप इसे कर सकते हैं, ठीक है। इक्वेशन बन जाएंगी तो आप आसानी से कर लेंगे। आप ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ आपने तीन कॉमन निकाल लेंगे तो उससे और ईजी हो जाएगा, इतना ज़्यादा लंबा आपको नहीं करना पड़ेगा, ऐसे भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तीन कॉमन निकाल लिया पहली इक्वेशन से तो वन पी और थ्री एन हो जाएगा, फिर पहले वाले को पाँच से मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से भी आप इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट है, दो संख्याओं के योग और अंतर का अनुपात छः रेशियो पाँच है, इन दोनों संख्याओं का अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को करें, कैसे आप करेंगे, सारे आसान क्वेश्चन हैं, जैसे भी अर्थमेटिक में आप करते हुए आए उसी तरीके से। तो यहाँ पे बोला है कि दो संख्याएं एक्स और वाई मान लीजिए, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई का जो डिफरेंस दिया गया है वो आपका छः रेशियो पाँच दिया गया है। अब यहाँ से आप इसको, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लें, यहाँ से आप देखेंगे कितना आ जाएगा, five x plus five y equal to six x minus six y आ जाएगा। तो यहाँ पे आप x को यहाँ भेज देंगे तो ये आपका कितना होगा, ठीक है, ये आपका हो जाएगा x और यहाँ आपका जाएगा तो ये आपका हो जाएगा माइनस प्लस का हो जाएगा तो प्लस का इलेवन वाई हो जाएगा। तो x और y का रेशियो आपका क्या आ जाएगा, इलेवन अपॉन वन आ जाएगा। तो यही आपको निकालना है, find the ratio of these two numbers. तो इलेवन रेशियो वन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यदि किसी संख्या के अस्सी परसेंट का मान सात सौ अड़सठ है तो उस संख्या के पाँच परसेंट का चालीस परसेंट कितना होगा। पहले हमने पहले शुरुआत में भी सेम क्वेश्चन किया था, यहाँ भी आ गया। तो यहाँ पे क्या बोला गया, अस्सी परसेंट की वैल्यू आपको सात सौ अड़सठ दी गई है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आपकी आ जाएगी सात सौ अड़सठ अपॉन अस्सी इंटू हंड्रेड। तो ये आपका एक्चुअल नंबर आ गया, ठीक है, जो आपका नंबर था वो ये है। अब इसी का पाँच परसेंट निकालना है तो पाँच परसेंट निकाल लीजिए, ठीक है। आप यहाँ पे इसे सॉल्व भी कर सकते हैं, सीधे पाँच परसेंट आपने निकाला तो पाँच बट्टे सौ। अब जो भी पाँच परसेंट आया है उसी का आपको चालीस परसेंट निकालना है तो चालीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आप देखोगे सौ से सौ कैंसिल हो गया, ठीक है, और क्या कैंसिल हो सकता है, ठीक है, पाँच से सोलह बार, और ये जीरो कैंसिल, चार से चार चक्को सोलह, और यहाँ से आप देखोगे ये कितनी बार जाएगा, चार से कैंसिल करोगे तो चार एकम चार, तीन चार नंबर छत्तीस, चार दूनी आठ, एक सौ बयानबे, और यहाँ से दस से डिवाइड करोगे तो ये आपका उन्नीस दशमलव दो आ जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका वेन डायग्राम से, इसे आप सभी को करना है इस क्वेश्चन को। ठीक है, तो यहाँ पे जो भी क्वेश्चन SSC CGL में पूछे गए थे 2022 में जो एग्जाम हुआ था वो मैंने आपको करा दिए। इस क्वेश्चन को आप सभी करेंगे और इसका आंसर आप कमेंट करेंगे। ठीक है, तो आप सभी को ये क्वेश्चन करना है वेन डायग्राम से। यहाँ पे आप देख सकते हो तेईस छात्रों ने दो खेलों में बैडमिंटन और शतरंज, यहाँ पे दो ही खेल यहाँ पे दिए गए, तो इस तरीके से आप इसका वेन डायग्राम बना लेंगे, दो ही खेल हैं यहाँ पे। ठीक है, इसमें आप देख लेंगे 110 छात्रों में से एक समूह में जो भी यहाँ पे लिखा गया है, तो इसे आपको पढ़ना है और ख़ुद से करना है और इसका राइट आंसर आपको बताना है क्या होगा। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। बाकी आप चैनल को शेयर ज़रूर करें, ठीक है, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैंने आपको करा दिए हैं, ठीक है, काफ़ी सारे टॉपिक मैंने आपको कराए, आगे भी टॉपिक आते रहेंगे, बस आपका सपोर्ट चाहिए, आप शेयर ज़रूर करते रहें क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है क्वेश्चंस बनाने में भी, ठीक है, क्योंकि हिंदी इंग्लिश में भी है तो उसमें और ज़्यादा मेहनत लगती है। ठीक है, यहाँ पर तो कई उसमें तो मैं आपको जैसे और Reasoning के और टॉपिक में तो इंग्लिश की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन आपका इस टॉपिक में आप कह सकते हैं कि हिंदी इंग्लिश में आपका बनाना पड़ता है, तो इसलिए मैंने सारे इन हिंदी इंग्लिश में बनाए हुए हैं। तो आप खुद से ज़रूर क्वेश्चन को करें। आपसे फिर से मैं एक बात और कहूँगा, अगर आपको क्वेश्चन किसी भी मेथड से पहले से आपने सीखे हुए हैं तो आपको कुछ नया ट्राई करने की ज़रूरत नहीं है, जिसमें आपकी अच्छी कमांड है आप उसी से क्वेश्चन को करें। आप ये देख लें, यहाँ पे क्वेश्चन आपको ये कराने का मतलब यही है कि आपको पता चले कि arithmetic Reasoning में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं लेटेस्ट। ठीक है, बाकी सारे आपके क्वांट की तरह ही क्वेश्चन है। ठीक है, इसलिए आप जो क्वेश्चन आप वहाँ पे क्वांट में कर रहे हैं वही क्वेश्चन से यहाँ पर भी हैं, तो एक एक क्वेश्चन आपका Reasoning में भी पूछा जाता है, तो आप ये देख सकते हैं और कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं वो भी आप देख सकते हैं।